जब हम शिवजी को चड़ाते हैं तो शंकर भगवान को चड़ाते समय इस बेलपत्र की जो डंडी होती है जब हम भगवान देव अधिर्यों महादेव को समरपित करते हैं तो डंडी का भाग आपकी विपरित दिशा में होता है जब हम कोई कामना ना करते हुए बेलपत्र को समरपित करते हैं तो डंडी का भाग विपरित होता है पर जब हमारी कोई कामना होती है हम कुछ भगवान से अगर लेना चाते हैं मांगना चाते हैं भगवान से हम कुछ कहना चाते हैं तो ये बेलपत्री की डंडी का मुख अशुक सुंदरी की ओर हो जाता है कहां कर देते हैं फिर डंडी को जम के बोलो जरा मतलब ये शिवलिंग शिवलिंग से जहां जल धारा जल बहरा है फिर यब हम संकर के शिवलिंग पर बेलपत्र चड़ाते हैं तो डंडी का मुका शुक सुन्दर की और कर देते हैं जब हमारी कोई कामना होती है तब